जार्खंड के गिरिडीह में परिवर्टन यात्रा को संबोधित करते हुए केंद्री गिरिमंत्री अमीच साह ने कहा कि जार्खंड में जिस प्रकार से गुसपैट हो रही है अगर इसे प्रकार से घुस पैट जारी रही तो 25 से 30 साल में घुस पैटिये यहां बहुमत में आ जाएंगे एक बार जार्खंड की सत्ता को बदल दीजिए और रोहिंगियों और बंगला देशी घुस पैटियों को चुन-चुन कर बाहर भेजने का काम विजेपी करेगी आप चाहते हो क्या गीडी घुस पैटियों से भर जाए जोर से बहुत चाहते हो क्या है मन्सोरे ने रोक सकता है क्या कॉंग्रेस रोक सकती है उनकी तो वाट बैंकी वो ही अभी जार्खंड आईकोट ने ओडर किया है जार्खंड सरकार और भारत सरकार का ग्रू मंत्रा ल करें और डिपोर्ट करें मैं कहता हूं अगर जार्खंड सरकार इनकी रही तो यह नहीं होने देंगे एक बार जार्खंड सरकार बदल दीजे मैं आपको वादा करता हूं रोहंग्या और बांगला देशी घुस पैठियों को चून चून कर जार्खंड के बहार बेदने का क काम भारतिये जनता पार्टी करेगी यह हमारी सभ्यता को हमारी सभ्यता को नश्ट करें हमारी संपति को हड़प रहे हमारी बेटियों के साथ अलग अलग प्रकार से नकली साधी रचा रहे हैं और हमारा रोजगारी का भी वो लूटने का काम करते हैं जारखन के अंदर कोई घुस पेठिये की जगे नहीं वो भारतिय जन्ता पार्टी ही कर सकती है